Welcome in RSK Maths Monitor chapter हमारा ninth exercise 9.1 application based question question number seven. The two angles of a linear pair are in the ratio. Linear pair है दैट मीन्स हमारे पास एक स्ट्रेट लाइन है और उसके ऊपर टू एंगल्स बने हुए हैं, जैसे कि ये, और दोनों एंगल्स का जो मेजरमेंट का रेशो गिवन है वन रेशो फाइव। हमें एंगल्स की वैल्यू निकालनी डिग्री के अंदर। अब यहाँ पर जिस रेशो में एंगल की वैल्यू गिवन है उसी रेशो में हम उसको लेट करके चलेंगे। Let one angle is x, कि यहाँ पे हमारे पास क्या है one ratio five, that means one x, और सेकंड एंगल हम लेट करेंगे फाइव एक्स। ये वन एक्स है, वन शो करें या ना शो करें ये आपके लिए नेसेसरी नहीं है, आप अपने अकॉर्डिंग टू नीड शो कर सकते हो। अब यहाँ से ये क्या है, दोनों क्या हैं लीनियर पेयर, दैट मीन्स दोनों को मिलाकर यानी प्लस करके दोनों की वैल्यू हमारे पास क्या होगी 180, बिकॉज ये हमारे पास क्या है लीनियर पेयर है। अब यहाँ से दोनों की वैल्यू एक्स है यानी लाइक टर्म है, ऐड कर सकते हैं फाइव और one, six x equal to one eighty. यहाँ हम एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, दैट मीन्स सिक्स को मूव करेंगे लेफ्ट से राइट की तरफ, यहाँ से मूव करेंगे मल्टीप्लाई में है, इधर जाएंगे तो डिवाइड में, सिक्स से कट करेंगे सिक्स थ्री ज़ा एटीन एंड जीरो की जीरो यानी थर्टी डिग्री। तो एक्स की वैल्यू हमारे पास होगी थर्टी डिग्री, यानी फर्स्ट एंगल, एंगल जो हमने लेट किया था एक्स, दैट मीन्स उसकी वैल्यू हो गई थर्टी डिग्री। जो सेकंड एंगल हमने लेट किया था five x, that means five बीच में मल्टीप्लाई का साइन शो करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे थर्टी है तो थर्टी, दैट मीन्स फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और जीरो यानी वन फिफ्टी और थर्टी दोनों मिलाकर क्या हो गए one eighty. Now question number eight, an angle, एक कोई जो एंगल है इज सिक्सटी फाइव मोर देन, 65 ज़्यादा है इट्स कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट यानी उसका जो साथ में मिलकर कोई दूसरा एंगल कॉम्प्लीमेंट बनाता है उस एंगल की वैल्यू गिवन है। फाइंड द एंगल, हमें एंगल फाइंड आउट करना है। अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट चलेंगे, कॉम्प्लीमेंट है दैट मीन्स यहाँ पर टू एंगल हैं, दोनों मिलकर 90 बनाएंगे, तो यहाँ हम लेट करेंगे, let one angle is x degree. कि यहाँ पर एक एंगल दूसरे के ऊपर डिपेंड है, मोर देन या लेस देन हो तो वहाँ पर एक लेट करेंगे, दूसरा उसके अकॉर्डिंग स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हम उसमें एडजस्ट करेंगे। अब यहाँ पर एक एंगल हमारे पास एक्स है, सेकंड एंगल यानी एक एंगल उसका कॉम्प्लीमेंट, दोनों मिलकर हमारे पास 90 बनाते हैं। क्या है, इज 65 मोर देन उस एंगल से यानी उसके कॉम्प्लीमेंट से कितना 65 मोर है, दैट मीन्स प्लस है, ज़्यादा है। जो एंगल हमने लेट किया एक एंगल दूसरे एंगल से 65 ज़्यादा है, दैट मीन्स उसके प्लस कर देंगे तो उसकी वैल्यू आ जाएगी। अब ये फर्स्ट एंगल और ये इसका कॉम्प्लीमेंट है, दोनों मिलकर एक्स ये फर्स्ट एंगल है और एक्स प्लस में 65 ये दूसरा एंगल है, दोनों मिलकर दैट मीन्स प्लस करके क्या होंगे, कॉम्प्लीमेंट, दैट मीन्स 90 बनाएंगे। अगर सुप्लीमेंट है तो 180 बनाएंगे, लीनियर पेयर है तो 180 बनाएंगे, कॉम्प्लीमेंट है दोनों मिलकर 90 बनाएंगे। अब यहाँ पे एक्स और एक्स, टू एक्स प्लस में 65 इक्वल टू 90। यहाँ से हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे, that means one by one numbers को मूव करेंगे। सबसे पहले हम प्लस माइनस वाले नंबर को लेके जाएंगे, यहाँ ये प्लस में है, उधर जाएगा तो सेकंड रो में लेके जाएंगे 90, यहाँ प्लस का है, इधर जाके ये नंबर माइनस का हो जाएगा, माइनस करेंगे तो रिमेनिंग इज 25, यहाँ पे टू एक्स। अब हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे, 25, 2 यहाँ मल्टीप्लाई में, इधर जाएगा तो नंबर डिवाइड में, 2 से डिवाइड करेंगे या आप इसको कम्प्लीटली यानी डेसिफोल में, डेसिमल फॉर्म में आएगा, टू वन जा टू, फाइव लेके आएंगे, टू टू जा फोर, रिमेनिंग इज वन, यानी टू फाइव जा टेन। वैसे भी आप जो 25 से पहले जो नंबर है, इवन नंबर है, वो 24 है, दैट मीन्स 24 का हाफ 12 और 1 बच जाएगा, 1 का हाफ पॉइंट फाइव। तो this is the value of x, ये एक्स की वैल्यू है। अब ये एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या है, फर्स्ट एंगल लेट करके चले थे, तो दैट मीन्स जो फर्स्ट एंगल है वो हमारे पास क्या हो गया, 12.5, और जो सेकंड एंगल है क्या उसके कॉम्प्लीमेंट से यानी इस एंगल से कितना 65 मोर है, यानी प्लस करेंगे, इसमें 65 प्लस करेंगे क्योंकि पॉइंट से पॉइंट ऐड होता है और होल पार्ट या इंटीग्रल पार्ट से इंटीग्रल पार्ट ऐड होता है, पॉइंट से यानी फ्रैक्शनल पार्ट से फ्रैक्शनल पार्ट ऐड होता है। यहाँ से 7 और यहाँ से यानी 77.5, ये हमारा सेकंड एंगल हो गया।
Now question number 9, two complementary angles. यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट्री दैट मीन्स टू एंगल्स होते हैं, कॉम्प्लीमेंट दोनों मिलकर 90 बनाएँगे। यहाँ हमें एडिशन यानी दोनों का सम हमें क्लियर हो गया कि कॉम्प्लीमेंट्री है, दैट मीन्स 90 है। उसके अंदर टू एंगल्स होते हैं, आर इन द रेशो, उनकी वैल्यू गिवन है रेशो के अंदर। फाइंड देयर मेजरमेंट, हमने डिग्री के अंदर उसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब यहाँ पर रूल यही है कि जिस रेशो में गिवन हो उसी रेशो में हमेशा हम उसको लेट करके चलते हैं। लेट क्यों करते हैं, इसके पीछे रीजन देखो। अगर हमारे पास 30 रेशो 45 डिग्री है, ये मान लो ओरिजिनल वैल्यू है, जब इसको हम रिड्यूस करते हैं, कम करते हैं, दोनों 5 टेबल्स करते हैं, 5 6 जा और ये 5 9 जा। यहाँ से फिर हम 3 की टेबल से 3 2 जा और 3 3 जा। ये ओरिजिनल नंबर था और यहाँ पे देखो 2 रेशो 3 की फॉर्म में आ गया है। दैट मीन्स हमें वापस उसी रूप तक जाने के लिए हमें उसको यानी ओरिजिनल वैल्यू तक जाने के लिए उसको एक्स वाई जेड में लेट करके वहाँ तक पहुँचते हैं। तो इसीलिए हम इसको एक्स वाई जेड के अंदर लेट करते हैं। लेट क्योंकि ये जो रेशो होता है ये ओरिजिनल वैल्यू नहीं होती, ये रिड्यूस करके वैल्यू आती है। तो let one angle is four x, यहाँ से 4 रेशो है, और सेकंड एंगल is five x. अब ये दोनों एंगल हो गए। अब दोनों मिलकर फोर एक्स और फाइव एक्स दोनों मिलकर क्या बनाएँगे, कॉम्प्लीमेंट, दैट मीन्स 90 डिग्री बनाएँगे। अब दोनों लाइक टर्म है, दैट मीन्स दोनों को हम ऐड कर सकते हैं। 4 में 5 ऐड करेंगे nine x equal to ninety. X की वैल्यू निकालेंगे तो 9 को मूव करेंगे, यहाँ ये नंबर डिवाइड में आएगा, कट करेंगे तो 10 डिग्री। दैट मीन्स हमारे पास एक्स की वैल्यू आ गई। तो यहाँ जो फर्स्ट एंगल है वो 4 मल्टीप्लाई 10 डिग्री यानी 40 degree. Second angle 5 multiply 10 degree that means 50 degree. 40 और 50 90 is the answer of this question. Now question number 10, इसमें भी सेम थिंग है, two supplementary angle, supplementary that means दोनों की एडिशन क्या होगी 180। 2 है, दोनों की वैल्यू गिवन है, एक वैल्यू ये है और सेकंड वैल्यू ये है। First angle is, first angle let करेंगे हम, let first angle, question number हमारे पास ये 10 है, three x minus ten degree, Three x minus ten degree. Second angle, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री और सुप्लीमेंट्री पेयर में हमेशा टू ही एंगल होते हैं। सेकंड है two x plus five degree, two x plus में फाइव डिग्री। अब ये सुप्लीमेंट्री का पेयर है, दैट मीन्स दोनों को फर्स्ट एंगल और सेकंड एंगल दोनों के क्या करेंगे हम प्लस, क्योंकि दोनों डिग्री में हैं, दोनों को हम ऐड कर सकते हैं। दोनों मिलाकर क्या बनेंगे, सुप्लीमेंट्री है दैट मीन्स 180, कॉम्प्लीमेंट्री है तो 90, लीनियर पेयर है तो 180। तो यहाँ से देखें रीजन लिख सकते हो ब्रैकेट में, सुप्लीमेंट्री है दैट मीन्स 180 हमने इसलिए राइट किया है। अब यहाँ से देखिए ये लाइक टर्म है, 3 और 2 फाइव एक्स, ये कांस्टेंट नंबर है, दोनों के साइन डिफरेंट है, दैट मीन्स माइनस करेंगे, 10 में से 5 गए, रिमेनिंग इज 5, माइनस का भी गए तो माइनस के बचे 180। अब मूव करेंगे लेफ्ट से राइट की तरफ। ये पहले इस नंबर को जो प्लस माइनस में नंबर हो सबसे पहले हम उसको मूव करते हैं। यहाँ से प्लस माइनस का है, इधर जाके नंबर प्लस का हो जाएगा, दैट मीन्स 185, फाइव एक्स। अब एक्स की वैल्यू निकालनी है तो इसके बाद हम 5 को भी मूव करेंगे लेफ्ट से राइट की तरफ, डिवाइड में जाएगा क्योंकि यहाँ मल्टीप्लाई में था। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, रिमेनिंग इज थ्री और फाइव सेवन ज़ा, यानी थर्टी फाइव डिग्री हो गई एस एक्स की वैल्यू। अब जो एक्स की वैल्यू हमने फाइंड आउट की है वो हम इस वैल्यू के अंदर पुट करेंगे। लास्ट में आप नीचे सेम थिंग राइट कीजिए, मैं यहीं पर रिपीट कर रही हूँ। 3 मल्टीप्लाई थर्टी सेवन, एक्स की जगह हम पुट करेंगे थर्टी सेवन और आगे क्या है माइनस टेन। सबसे पहले क्वेश्चन में मल्टीप्लाई सोल्व होता है, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री थ्री ज़ा नाइन और इलेवन और माइनस में टेन डिग्री। यहाँ से हमारे पास 101 डिग्री। वैसे भी आपके पास वन एंगल इज कमिंग है, ये एंगल आ चुका है, दूसरा एंगल वैसे भी निकाल सकते हो कि हमारे पास दोनों मिलाकर क्या होंगे 180, तो यहाँ से 101 है तो दूसरा से क्या होगा 79 होगा। फिर निकाल के भी चेक कर लेते हैं, 2 मल्टीप्लाई में 37 और प्लस में 5, 2 से मल्टीप्लाई करेंगे टू सेवन जा फोर्टीन, वन सिक्स और यहाँ से सेवन और प्लस में 5, दैट मीन्स 79, क्योंकि दोनों को मिलाकर आप ऐड कीजिए 101 और प्लस 79 यानी 180, तो that pair of linear pair. Now question number 11, ये क्वेश्चन नंबर 8 और 11 दोनों सेम है। एन एंगल, जो भी एंगल है इज टू थर्ड है ऑफ इट्स सुप्लीमेंट, उसके सुप्लीमेंट का टू थर्ड है। दैट मीन्स एक एंगल है जिसकी वैल्यू टू थर्ड है इसके सुप्लीमेंट से। अब उस एंगल को हमें लेट करना पड़ेगा। Let one angle क्या है? एक्स। तो सेकंड एंगल इस इट्स कॉम्प्लीमेंट, इसके कॉम्प्लीमेंट का क्या है? Two third, that means two by three simple. ये हमारे पास सेकंड वैल्यू, मल्टीप्लाई करेंगे टू बाई थ्री एक्स हो गए। अब दोनों एंगल हो गए two third of its supplement, उसको सुप्लीमेंट यानी उसको कंप्लीट करने वाले एंगल का टू थर्ड, यानी इसका जो हमने लेट किया। अब है ये दोनों पेयर क्या है, एक्स और टू बाई थ्री एक्स, दोनों मिलाकर क्या बनाएंगे? Supplement, that means one eighty. तो यहाँ से वन एटी डिग्री। अब यहाँ पर आप दोनों को, ये फ्रैक्शनल पार्ट है, फ्रैक्शनल को हमेशा हम एलसीएम लेके सोल्व करते हैं। दोनों एक्स वाले हैं, that means दोनों को हम ऐड कर सकते हैं। यहाँ बाय में वन लिख लीजिए, वन और थ्री दोनों का एलसीएम क्या होगा? थ्री। अब नीचे वाले से डिवाइड करते हैं, थ्री से डिवाइड, वन से डिवाइड करेंगे, थ्री जा पे और थ्री वन जा थ्री, ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे जो क्वोशेंट आएगा। थ्री को थ्री से डिवाइड करेंगे वन, यानी क्वोशेंट वन है, फिर टू वन जा टू। हमेशा डिनोमिनेटर से तो डिवाइड करते हैं और उसके बाद जो क्वोशेंट आएगा उसको न्यूमरेटर से हम मल्टीप्लाई करते हैं एलसीएम निकालते वक्त या इस तरह से एडिशन करते हुए एक्स, क्योंकि दोनों एक्स की टर्म है। यहाँ से टू और थ्री, फाइव एक्स बाई में थ्री इक्वल टू वन एटी। अब मूव करेंगे, दोनों को एक साथ भी ले जा सकते हैं और वन बाय वन भी ले जा सकते हैं। एक्स इक्वल टू वन एटी, यहाँ ये डिवाइड में है तो ऊपर मल्टीप्लाई में, और जो मल्टीप्लाई में था ऊपर नीचे डिवाइड में। फाइव से कट करेंगे, यहाँ से फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, रिमेनिंग इज थ्री, और फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, यानी थर्टी सिक्स को हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, नाइन एंड टेन, यानी वन हंड्रेड एट डिग्री हो गई एक्स की वैल्यू। दैट मीन्स एक एंगल हमारे पास क्या वन हंड्रेड एट, और दूसरा एंगल क्या होगा वन हंड्रेड एट मल्टीप्लाई में टू थर्ड। थ्री से कट करेंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन और थ्री सिक्स ज़ा एटीन, यानी थर्टी सिक्स टू ज़ा सेवेंटी टू। वैसे भी आप चेक कर सकते हो वन हंड्रेड एट में सेवेंटी टू मिलाएंगे तो दैट मीन्स ये होगा वन एटी। अगर एक एंगल क्लियर हो गया तो दूसरा एंगल वैसे भी आप इजीली निकाल सकते हो, क्योंकि वन हंड्रेड में सेवेंटी टू मिलाएंगे तभी हमारा ये सुप्लीमेंट्री बनेगा। This is the question number 11. Dear students, if you like our video, then like and share the video.